चलिए मेरे प्यारे दुलारे विद्यारतियों हम लोग प्रस्न संक्या 90 पर किये थे प्रस्न संक्या 91 पर आपका स्वागत है ठीक है बहुत ही इजी कोस्चन है सूरिया के पास 10,000 रुपया थे उसमें से उसने कुछ रुपे पी को दो बर्स के लिए 15% सधारन ब्याज के दर पे उधार दिये उसने बचे हुए रुपे को क्यू को समान बर्स के लिए 18% सधारन ब्याज के उधार दिये दो बर्स पस्चास सूरिया को पता चला कि पी ने उसे क्यू के तुलना में 360 रुपया ब्याज के रुप में अधिक दिये पता लगा ये सूरिया ने कितने के हिसाब से तो P को 15% के हिसाब से और Q को 18% के हिसाब से तो मान लिया कि P को X रुपिया दिया 15% के हिसाब से और 10,000 रुपिया टोटल है ही तो Q को कितना देगा 10,000-X और किस हिसाब से बबु 18% के हिसाब से और कहा है P को जो मिला है न Q से 360 रुपिया ज्यादा मिला है दो साल में दो साल में दो वर्स पर चार सुरिया को पता चला पी ने उसे क्यू के तुलना में 360 रुपया ज्यादा ब्याज दिया तो पी क्यू से 360 रुपया ज्यादा ब्याज दिया तो पी का ब्याज क्यू के ब्याज से 360 रुपया ज्यादा है दो साल में तो दो साल में है यहां में एक साल का निकालें तो दो से क्या करेंगे भाग देदेंगे तो एकस का 15% माइनस इसको इससे गुणा करेंगे न भाइट दबल डियरो डबल जिरो कंसील ही हो जाएगा अठारव सो माइनस माइनस प्लस एकस का 18% ही हो जाएगा 360 में दूसरे भाग देंगे आजाएगा 180 ध्यान लगाएंगे 15% और 18% मिलाके एकस का हो जाएगा 33% 180 में 1800 जोड़ लेंगे हम लोग तो हो जाएगा 198 ठीक है तो एकस बराबर 198 बटा में 33% है यह उपर चला जाएगा 35% से भाग देंगे 33 नीचे में 100 जाएगे उपर में इस से कटेगा 60 बार में तो एकस का माना गया ओप्शन C Q को दिया 4000 रुपई चलते हैं आगे और ध्यान लगाते हैं गौर फर्माते हैं 92 नमबर कोस्चन पे आते हैं ठिक है कितने समय में 4000 रुपई का 6% वार्षिक दर्से सधारण ब्याद 400 रुपई होगा कितने समय में 4000 रुपई का 6% वार्सिक दर से सधारण ब्याद 400 रुपया होगा कितने समय में 4000 रुपया का 6000 वार्सिक दर से 400 रुपया होगा हमें समय निकालना है अब देखो 4000 रुपया का कितना ब्याज मिला है 400 तो हम निकालेंगे कितना परसेंट ब्याज मिला परसेंटेज ब्याज निकाल लेंगे 400 रुपया ब्याज मिला भाई 4000 का तो 100 का कितना 10% ब्याज मिला 10% ब्याज मिला और रेट है 6% तो हम टाइम निकाल लेंगे रेट कह रहा है कि 6% एक साल में ब्याज मिलेगा 6% एक साल में ब्याज मिलेगा तो 10% कैसाल में मिलेगा 10% में 6% से भाग दे देंगे परसेंट परसेंट कैंसील दूपाचे 10 दूतियां ही 6 यानि 5 बटा 3 वर्स में 5 बटा 3 वर्स को हम महीना में बदल देंगे कि सारे अफसन महीना में महीना में बदलने के लिए हम 12 से गुणा कर देंगे 3-4 के 12 यानि कि 20 माह कितना माह जी 20 माह ऑफसन डी ठीक है वच्छो हे हे चलो आगे बढ़ते हैं और ध्यान लगाते है 93 नमर कोस्चन पर आते किसी मिश्चित धन पर 2 वर्स का चक्रविर्धी ब्याज 41 रुपया है सधारन ब्याज 40 रुपया है तो दर बताईए इतना इजी कोस्चन ने 2 वर्स का सधारन ब्याज दिया है 40 रुपया सधारन ब्याज बाबु डाइरेक्ट मुलधन कहें मिलता है दो वर्स का सधारान ब्याज 40 रुपिया दिया है तो सधारान ब्याज हर वर्स बराबर मिलता है यानि पहला साल 20 रुपिया मिला होगा दूसरा साल 20 रुपिया मिला होगा 40 रुपिया मिला है न चक्रबिदी ब्याज 40 रुपिया क्यों है एक रुपिया ज्यादा क्यों है क्य एक रुपया जो ब्याज मिला है बीस का मिला है ना तो सौ का कितना पांच परसेंट ठीक है कोई दिक्कत लिख लो ठीक है ना सेर कर देंगे जितने लोग देख रहे हैं एक बार फिर से 94 नमर कोस्चन पर आते हैं तीन बर्स के बाद दे 1092 रुपया करी बराबर बारसी किस्तों में चुकाना है यदि ब्याज की दर 12 परसेंट है तो प्रते किस्त का मन बताई कहीं चक्रविदी ब्याज नहीं लिखा है सधार ब्याज मानेंगे ठीक है दर है 12 परसेंट यानि 100 रुपया 12 परसेंट है तो बारा जोड़ देंगे 112 फिर बारा जोड़ देंगे 124 बाबु ध्यान लगाएंगे 4,2,6,2,3,336 यानि 336 रुपया देना होगा न तो हम किस्त के रूप में 100 रुपया दे होगा 336 रुपया दे होगा तो किस्त बनेगा 100 रुपया तो एक रुपया का कितना 100 बट्टा में 336 दे या कितना है 1,092 तो 1,092 का कितना 100 बट्टा में 336 गुड़ें 1,092 कर लेंगे बाबु बारा दुनी के 24 और 9 पच्छो चियानवे 12 बार बाठ चियानवे 12 बार नवे 108 बार एकम बार ठीक है साथ चूक एठाइस और साथ सी कटा तेरा बार में और चार सी कटा पचीस बार में 25 तिये 75 के 5 हाथ में लगा साथ 25 से 25 साथ 32 तीन सो पचीस रुपिया किनी बच्चों को कोई दिक्कत बहुत ही अच्छा कोस्चन था जब बीस तरह कोस्चन है क्या करना सो एकसर बार एकसर चोड़ देना नेक्स्ट 95 एक आदमी 4000 रुपिया को तीन बरसों के लिए चक्रवीधी ब्याज पर लगाता है एक साल बाद धन रास इतना हो जाती है तीन साल का मिस्रधन कितना होगा तीन साल का हमें मिस्रधन निकालना है मेरे प्यारे पिद्यार्थियों 4000 रुपिया जमा किये हैं तीन बरस का चक्रवीधी ब्याज निकालना है एक साल के बाद इतना होता है यह हमें पता है एक साल के बाद इतना होता है हमें पता है यानि चार हजार रुपिया एक साल में हो जाता है तैंतालीस सो बिस रुपिया यानि एक साल में कितना गुना हो रहा है तैंतालीस सो बिस बट्टा में चार हजार गुना चार हजार से त साल में बताओ, मिस्रा धन बताओ, तो मूल धन कितना है? 4,000, और हर बार में यह होगा, 432 बटा में six to curriculum in thirty time, तीन बार करना है. 432 बटा में 400, गुदे 432 बटे में 400. थोड़ा सा यह calculate प्रस्ना है, ठीक है? कर लेंगे आप लो, आयेगा 5,049 रुपिया. ठीक है अप्सन ए इसका उत्तर होगा किनी बच्चों को कोई दिक्कत आगे बढ़ जाए नेक्स्ट 96 नमर कोस्चन पे आते हैं एक टेप रिकॉर्डर का नगद मुल्ले 35 रुपिया है एक टेप रिकॉर्डर का नगद मुल्ले 35 रुपिया है एक हजार रुपिया के पहले आंसिक और नगद से स्तीन बराबर सरल किस्तों में बेचा गया यदि साड़े 12 प्रसेंट चक्रविर्धी व्याज पर लगाया जाता है तो किस्त का दे ये बताईए अब 35 रुपिया में से 1000 दे दिये तो देने को रहा गया कितना? 25 रुपिया 25 रुपिया देने को रहा गया हमें किस्त पता करना है? क्या पता करना है? किस्त किस्त पता करना है माना कि किस्त है 100 रुपिया 25 रुपिया देना है एक सुरुपया किस्ट है तो साड़े बारा परसेंट का मतलब होता है बाब एक बटाट ठीक है एक सुरुपया किस्ट है तो किस्ट क्या होता है मिस्रदन होता है मिस्रदन से हमें मुल्दन निकालना है तो उल्टा होगा एक बटाट है तो बढ़ने के बाद नो बटाट ध्य गुणा करेंगे तीन बार जोड जोड के और मुल्धन कितना आना चाहिए हमारा पचीस सो रुपिया ठीक है बच्चों एक्स गुणे इसको हल करते हैं नौ 9, 81, 79, 739, 9 से कटेगा एकासी बढर में एकासी को आठ से गुणा करेंगा 8,1, 88, 9सी 739 कटेगा बाबु ये 9,81 से कटेगा 9 बढर में नौ को हम 64 से गुणा करेंगे यहां 64 है के उपर में नौचो के 36 के 6 हाथ में लगा तीन समझ में आ रहा है न क्योंकि 81 हो गया यह 739 हो गया 9 बार में कटेगा और 81 से यह 739 से 739 कट जाएगा यह हो जागा 512 परावर 2500 थोड़ा सा कल्कुलेटीव है बच्चों ध्यान लगाएंगे और गौर फरमाएंगे एकस जस्के तस यह तीनों को जोड़ देंगे 8 छो चौद़ा दूसोला के छो हाथ में लगा एक 4 साथ 11 एक बार एक तेरह हाथ में लगा एक ठीक है छो पांच एगार पांच 16 एक हासिल 17 729 पचीश सो ठीक है तब बाबु एकस का मान क्या हो जाएगा पचीश सो गुड़े 739 बटे में 1736 अब इसको हल करना है हमें ठीक है चलिए बहुत कल्कुलेशन है इसको करना आप लोग इसका उतर आएगा 1049.85 कोई कोई कोस्चन दे देता है थोड़ा सा कल्कुलेटिव बनारे का तरीका आप सीख चुके हैं किसी बच्चों को कोई दिक्कत ठीक है जितने लोग देख रहे हैं एक बरस वियर कर देंगे और आगे बढ़ते हैं प्रस्ण संख्या 97 के दो बरस के लिए 20% बारसिक शक्रविधी ब्याज पर P रुपया उधार लेता है ब्याज की दे ये इतना रुपया है तो P का मान बताईए भाई ब्याज दिया गया है आमें मुलधन निकालना है मुलधन निकालना बहुत असान होता है 20% को भीन में लिख लो एक बटा पांच जब भी मुलधन निकालना हो ब्याज दिया हो मुलधन निकालना हो तो मुलधन मानना पड़ेगा मुलधन क्या मानेगे उसके लिए रेट को भीन में लिख लो भीन में लिखने के बाद नीचे में देखो नीचे में क्या है 5 है टाइम है 2 साल टाइम 2 साल है तो 5 का स्क्वेर 25 मान लो मुल्दन क्या मान लो 25 अब 25 का 20% 5 होगा 20% 5 होगा पहला साल 5 मिला दूसरा साल 5 मिला हमने मूर का सूध ले लिया सूध का सूध बाकी है तो 5 का 20% एक हो जाएगा ठीक है अब टोटल ब्याज दिय गौर्ण फर्माएंगे यह कितना हुए गार्चु के चुवाली सिगार आठे 400 सी गुणा में मुल्दान निकालना है मुल्दाने 25 इसमें 400 सी गुणा कर देंगे 25 साव आठे 200 हाथ में लगा 20 25 के 100 और 20 120 यानी 12,000 रुपी आ चुका हमारा मुल्दान अब संटी वावु सुगा सोना दौन 20 परसेंट दिया था भीन में लिखे नीचे में देखे 5 5 के स्कुएर किये 25 माना के मुल्दान 25 इसमें चलो आगे बढ़ते हैं 2000 रुप्या 40% के दर से बारिशिक चक्रविदी किया जाते हैं चक्रविदी व्याज के दर पर तीसरे वर्स के ब्याज करासी के गड़ना किजे तीसरे वर्स का ब्याज निकालना है भाईया इतो easy questions है दू हजार रुपया है, 40% दर है, तो 40% इसका कितना होगा, 40% यहाँ भी, 40% यहाँ भी, और 40% यहाँ, 40% इसका कितना होगा, 800, 800 और 800, 800 का 40% 320, यहाँ आ जाओ, इस 800 का 40% 320, इस 800 का 40% 320, और इस 800 का 320 का 40%, 4 दुनिया, 4 ती, 12, 128, 28 हमें तीसरे वर्स का ब्याज निकालना ही टोटल जोड़ देंगे जोड़ देंगे बाबु 8 दूदू 4 दू 6 ठीक है आठ ती निगारत इन 14 एक 15 1568 रुपया तीसरे साल का ब्याज तो यही हुआ ना तीसरे साल का ब्याज 1560 रुपया किनी बच्चों को कोई दिक्कात समझ म आ रहा है ठीक है नेक्ष्ट 99 प्रती वर्स 20 परसेंट चक्रविदी ब्याज के दर पे 10 यह रुपया दिए गए यदि वह ब्याज अर्दबारसिक रुप से गीना जाता है तो दो वर्स का मिस्रधन बताईए भईया रेट दिया है 20 परसेंट बारसिक रेट है 20 परसेंट ब 2 साल समय दिया गया है चो चो महीना पर हिसाब करेंगे तो 4 बार हिसाब होगा इतना बार होगा चार बार हमें मिस्वह निकालना है पावव यह 10 100 रुप्या है, 4 बार हिसाब होगा, हर बार बढ़ेगा 10%, 11 बटा 10, गुड़े 11 बटा 10, गुड़े 11 बटा 10, अब चलो, यह 4-0 चार्जीरो कैंसी, अब कुछ नहीं, 4 गुणा करना आया है 11-11, 11 को 11 को 11 को 11 को 11 को 13 jury 131, 131 को 11 को 1356-334, 1446 1 ت ठीक है न चलिए मेरे प्यारे विद्यारतियों अगले प्रस्न प्याते हैं किस मुलधन का 9 बर्स का सधारन व्याज 8 पर्सेंट के दर्स से वही होगा जो 800 रुपिया का 3 बर्स का सधारन व्याज 9 बट्ड टू पर्सेंट से होता है किस मुल्दन का माना की मुल्दन है X X का 9 बर्स में 8% के दर से ठीक है वही होगा जो 800 रुपिया का 3 बर्स में सधारन व्याज 9 by 2% से होता है 9 by 2% के मतलब 2 0 00 00 cancel 99 cancel ठीक है बाबु किसी को कोई दिक्कत 8 से कटेगा 100 बार में दूर से कटेगा 50 बार में X बराबरा है 50 तियां ये 1.500 ये तो बहुत इजी कोईस्चन था 1.500 आच चुक है इस तरह से हम लोग चक्रविदी व्याज का X से लेकर 100 तक कोईस्चन बनाए पिछला वीडियो में जो है 91 तक कोईस्चन था बाकी कुछ तरूटी के कारण वीडियो रुख गया था इसको आगे हम बना दिये अगला क्लास कल फिर मिलेंगे हम लोग साम में 9 बजे से ठीक है बाई बाई टेक क्यार लव यू अपना ख्याल रखिए